उससे पूरे बिहार का जितने भी जनप्रतिनिधि है, चाहे नगर निगम हो, नगर परिषद हो या नगर पंचायत हो, सब लोग भय के साय में जी रहे हैं। ऐसे में आज महसूस हो रहा है कि जब एक जनप्रतिनिधि सुरक्षित नहीं है तो आम जन का क्या होगा। हम जो प्रतिनिधि है यहाँ पूरे बिहार में, हम लोग भी अपनी सुरक्षा की मांग करते हैं।
जितने भी बिहार के नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम के पार्षद हैं, जनप्रतिनिधि हैं, वहाँ के प्रशासक से भी मांग करते हैं कि पंकज राय जी का जो हत्या किया है उनको जल्द से जल्द सज़ा मिलना चाहिए और उन पर उचित कानूनी कार्रवाई होना चाहिए।
और हमारे वार्ड पार्षद को सुरक्षा मुहैया कराया जाए, सरकार से हम यही मांग करते हैं।
सबको सुरक्षा सरकार दे और पंकज राय जी के घर में किसी न किसी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी का व्यवस्था किया जाए।
सब्सक्राइब करें हमारा चैनल PRAKASH NEWS LIVE और दबाएं बेल आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
लगातार जो है बिहार में अपराधी बेलगाम हो गए हैं और लगातार जो है जनप्रतिनिधि की हत्या का सिलसिला जो है काफ़ी बढ़ा हुआ है। ऐसे में आपको बता दें कि हाजीपुर में भी एक पार्षद की निर्मम तरीके से गोली मारकर हत्या कर दी गई। ऐसे में आपको बता दें कि अभी हम जो है नगर परिषद कांटी में हैं, जहां पर पंकज राय जो वार्ड पार्षद हाजीपुर के थे, उनकी जो है निर्मम तरीके से हत्या हुई, जिसके बाद जो है आज श्रद्धांजलि सभा का आयोजन नगर परिषद कार्यालय के पास की गई है। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए है, क्या कहेंगे, कितना आप लोग सुरक्षित महसूस कर रहे हैं, क्या कुछ कार्यक्रम है आज?
कहीं से हम लोग सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं और बड़ी दुर्भाग्य की बात है, बीते दिनों में पंकज राय जी का जो हत्या हुआ है उससे पूरे बिहार का जितने भी जनप्रतिनिधि है, चाहे नगर निगम हो, नगर परिषद हो या नगर पंचायत हो, सब लोग भय के साय में जी रहे हैं। ऐसे में आज महसूस हो रहा है कि जब एक जनप्रतिनिधि सुरक्षित नहीं है तो आम जन का क्या होगा। हम सरकार से मांग करते हैं कि उस पीड़ित परिवार को सरकार अपने तरफ से एक नौकरी का व्यवस्था दे और उसको क्षतिपूर्ति हो। और दूसरी बात है कि हम जो प्रतिनिधि है यहाँ पूरे बिहार में, हम लोग भी अपनी सुरक्षा की मांग करते हैं।
आज का क्या कुछ कार्यक्रम श्रद्धांजलि सभा दिया
आज हम लोग उनके याद में श्रद्धांजलि सभा का एक आयोजन रखे हैं, उसमें सभी पार्षद मिलकर के कांटी नगर परिषद से हम लोग उनको श्रद्धांजलि देने का काम करेंगे।
क्या कहेंगे और पार्षद हैं, क्या कहेंगे, कैसे देख रहे हैं लगातार जो है बिहार में इकबाल खत्म होते जा रहा है, लगातार हत्या का दौर है, ऐसे में एक और साथी जो है नगर परिषद हाजीपुर के जो है निर्मम तरीके से हत्या हुई है, कैसे देख रहे हैं?
हम पंकज राय जी पार्षद थे पाँच नंबर हाजीपुर के, हम उनका हत्या हुआ है। यह कहीं तरीके से हम पार्षदों पर या जितने भी बिहार के नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम के पार्षद हैं, जनप्रतिनिधि हैं, उनके सुरक्षा के लिए आदरणीय मुख्यमंत्री जी से मांग करना चाहेंगे कि सुरक्षा के लिए कुछ व्यवस्था होना चाहिए, क्योंकि जनप्रतिनिधि ही सुरक्षित नहीं रहेंगे तो जनता को सुरक्षा कैसे मिल पाएगी? इसलिए हम लोग मांग करते हैं और वहाँ के प्रशासक से भी मांग करते हैं कि पंकज राय जी का जो हत्या किया है उनको जल्द से जल्द सज़ा मिलना चाहिए और उन पर उचित कानूनी कार्रवाई होना चाहिए, यही मांग करते हैं।
कितना सुरक्षित महसूस कर रहे हैं आप लोग?
अभी हम लोग भी रात बिहार में निकलते हैं जनता के सेवा के लिए, कभी जनता का ज़रूरत पड़ता है इसके लिए, लेकिन ऐसा मामला देखने के बाद हम लोग को भी थोड़ा सा महसूस होता है। हम लोग को सुरक्षा के लिए आदरणीय मुख्यमंत्री जी से मांग करना चाहेंगे कि हम पार्षदों को भी कुछ सुरक्षित व्यवस्था करवाया जाए, सरकार के तरफ से यही मांग करते हैं।
और देख सकते हैं और कुछ पार्षद हैं, क्या कहेंगे, कैसे देख रहे हैं लगातार जो है अपराधी बेलगाम हो गए हैं, ऐसे में एक पार्षद की जो है निमन तरीके से हत्या हुई, कैसे देखते हैं?
जो हमारे हाजीपुर के पंकज राय जी का जो हत्या हुआ है, यह हम लोग बहुत निंदनीय हैं और उनका शोक संवेदना करते हैं। हम कांटी नगर परिषद के सभी नगर वार्ड पार्षदगण, उनका मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ और श्रद्धांजलि देता हूँ।
सरकार से क्या मांग करते हैं?
सरकार से यह मांग करते हैं कि हम सभी बिहार के जितने भी नगर पंचायत, नगर परिषद और हमारे वार्ड पार्षद को सुरक्षा मुहैया कराया जाए, सरकार से हम यही मांग करते हैं।
चलिए यहाँ पर और वार्ड पार्षद क्या कहेंगे, कैसे देख रहे हैं लगातार हत्या का दौर है बिहार में?
हम लोग ये पंकज राय जी का जो हत्या हुआ है उससे हम लोग असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। रात में कभी भी पब्लिक बुलाता है तो हम लोग सेवा करने के लिए हैं और जाते हैं तो भय के साया में हम लोग रहते हैं, हमेशा भय बना रहता है। तो सरकार से हम लोग यही मांग कर रहे हैं कि जितने भी नगर परिषद, नगर पंचायत, नगर निकाय, नगर निगम का जो भी पार्षदगण हैं, सबको सुरक्षा सरकार दे और पंकज राय जी के घर में किसी न किसी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी का व्यवस्था किया जाए। बस यही कहना।
डर भी लगा रहता है, रात रात को आप लोग निकलते हैं किसी काम को लेकर, डर भी लगता है।
डर लगता नहीं है। अब आज एक नहीं, ये तीन चार हत्या हो गया पार्षद का, एक नहीं हुआ है, तीन चार का हत्या हो गया। आप पब्लिक रात में भी ज़रूरत पड़ता है तो सेवा के लिए बुलाता है तो हम लोग भयभीत रहते हैं और डर तो पूरा बना रहता है कि आज उनके साथ हुआ है, कल हम लोग के साथ हो जाए। तो सरकार समय अछते इस चीज़ पर ध्यान दे, यही मांग करते हैं।
चलिए यहाँ पर और कुछ लोग हैं, क्या कहेंगे, कैसे देख रहे हैं लगातार जो है बिहार में हत्या का दौर चल रहा है, कैसे देखते हैं सब चीज़ों?
हत्या तो बेलगाम हो गई है। बिहार में आए दिन कभी भी किसी को भी कभी भी किसी को भी किसी तरह से हत्या करके फेंक दिया जाता है और सरकार जो है इस पर किसी भी तरह का संज्ञान ज्ञान और सुनने के लिए तैयार नहीं है। इससे बिहार के सभी जनता, नेता, जनता सभी लोग भयभीत में हैं और अपराधी ओपन घूमता है, जिस पे सरकार का किसी भी तरह का नज़र नहीं है।
लगातार जो है अभी हम आपको नगर परिषद कांटी से दिखा रहे थे, जहां पे साफ तौर पे आज जो है जो हाजीपुर में निरंतर तरीके से हत्या हुई है, जिसको लेकर जो है श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया था। साथ ही साथ नगर परिषद कांटी के सभी वार्ड पार्षदों ने लगातार जो है सरकार से मांग की है कि हम लोगों को जो है सुरक्षा मुहैया कराई जाए, ताकि हम लोगों को कोई परेशानी जो है आने वाले समय में नहीं उठानी पड़े। ऐसी तमाम खबर अपडेट जो है PRAKASH NEWS LIVE के Facebook पेज पर बने रहे और YouTube channel पर सब्सक्राइब नहीं किया तो YouTube channel को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हर एक खबर आपको मिलता रहे। तब तक ले याद दीजिए, जय हिंद, जय बिहार।
सब्सक्राइब करें हमारा चैनल PRAKASH NEWS LIVE और दबाएं बेल आइकन हमारे खबर सबसे पहले देखने के लिए।